एक बार बावा सहब अमेटकर ने जातिवाद और छुआ छूट से तंग आकर कहा था कि वो भले ही हिंदू धर्म में पैदा हुए हैं लेकिन वो हिंदू बनकर नहीं मरेंगे और उन्होंने वही किया अपनी मौद से कुछ महीने पहले बावा सहब ने बौद धर्म अपना लिया था याई कि मुभले हिंदू पैदा हुए लेकिन मर्त वक्त वो एक बौद थे हाला कि अब सबसे बड़ा सवाल है कि भारत में कई धर्मों को मानने वाले लोग हैं जिसमें इसलाम हिंदू धर्म के बाद सबसे प्रचलित है यहां तक कि हैदराबाद के निजाम ने बावा सहब पर कई बाद दवाब डाला था कि वो इसलाम धर्म को अपना ले अपनी मौत से करीब एक साल पहले ही बाबा साहब को ये एहसास हो गया था कि वो शायद अब जादर दिनों तक जीवित नहीं रहेंगे इसलिए उन्होंने अपनी प्रतिग्या पूरी करने का फैसला किया उन्होंने सभी धर्मों पर शोध शुरू किया इसी बीच हैदरबाद के निजाम चोहते थी कि बाबा साहब इसलाम धर्म अपना ले इसके लिए बाबा साहब से कई बार निजाम ने बात भी की थी लेकिन तब भी बाबा साहब ने इसलाम नहीं अपनाया जातिवाद और दलीतों की इस्तिती दोनों ही धर्मों में एक जैसी है बावत हब इसलाम में काफी समय से चल रही कुरूतियों को बिल्कुल पसंद रही करते थे इसलाम में भी बड़े अमीर और उची जाती वाले लोगों की ही चलती है यहां भी दलितों की हालत बलतर है दलितों की जो भी दूर्दशा है उसमें दास्प्रथा का एहम रूल है और इसलाम दास्प्रथा को बढ़ावा देता है इसलाम में दास्प्रथा को खत्म करने को लेकर कोई कमिंटमेंट नहीं है इसलाम में उजे लोग बिलकुल हिंदू ब्राह्मनों की तरह ही सोचते हैं इसलाम धर्म में राजनीती बिलकुल हिंदू धर्म की तरह ही फूट की राजनीती होती है इसके अलावा इसलाम में महिलाओं की दर्शा बिहर खराब थी इसमें बहु विभा की कूप रथा सबसे जादा महिलाओं को तकलीफ देती थी इन परथाओं के कारण उनका सोशन और दमन हुता था अंबेड कर मानते थे कि इसलाम में दलितों की कोई जगा ही नहीं है क्योंकि दलितों को इसलाम में अपनाया ही नहीं जाएगा उन्हें बराबरी का हक नहीं दिया जाएगा साथ ही इसलाम में कुरूतियों को दूर करने के विचारक ही नजर नहीं आते हैं ना ही वो पुरानी रूढ़िवादी सोच से बाहर आना चाहते हैं और बिना इन कुरूतियों को खत्म किये बिना समानता नहीं मिल सकेगी खुझा अ